गर्मियों का मौसम है और इस बार की गर्मी में लोगों का कहना है कि हर बार की गर्मी से ये गर्मी बहुत ज़्यादा है। ऐसे में बिना AC तो काम ही नहीं चलता है और AC दिन भर चलता है, चाहे आप ऑफिस में हो, चाहे आप अपनी कार में ट्रैवल कर रहे हो, चाहे घर पर हो, सभी जगह AC है। AC के कम टेम्परेचर के अंदर ज़्यादा समय तक रहने के बहुत नुकसान होते हैं और इन नुकसानों की आपको भारी कीमत चुकानी पड़ सकती है। अक्सर हम रूम को या ऑफिस को ठंडा रखने के लिए टेम्परेचर लो रखते हैं, 16 डिग्री 18 डिग्री, लेकिन लंबे समय तक इस 16 से 18 के टेम्परेचर में रहने के कारण आपको तरह-तरह की बीमारियां हो सकती है, क्योंकि AC जो है वो आपके शरीर के अंदर की नमी को कम कर देती है और उसके बाद आपके शरीर के अंदर चेंजेस आने लगते हैं। एक्सपर्ट्स का कहना है कि 16 डिग्री में ज़्यादा समय तक अगर आप रहते हैं तो आपके शरीर की नमी बहुत कम हो जाती है और लंबे समय तक अगर आप ऐसा करेंगे तो बुढ़ापा जल्दी आता है, शरीर पर झुर्रियाँ पड़ने लगती है। इतना ही नहीं, इस नमी के कम होने के कारण ब्लड सर्कुलेशन में भी फर्क आ जाता है और बीपी की भी दिक्कत हो सकती है। सबसे बड़ी बात, जब हम AC रूम में रहते हैं तो दरवाजे खिड़कियां बंद रखते हैं। AC उस रूम के अंदर की हवा को ही फ्रेश करके वापस रिलीज करता है और वही हवा हम सांस के रूप में लेते हैं। कमरे के अंदर की हवा में वो सारी चीजें नहीं होती है जो हमारे शरीर के लिए ज़रूरी होती है। यही कारण है कि उन चीज़ों की हमारे शरीर में फिर कमी होने लगती है और इस कारण हमें बीमारियां होने लगती है। ज़्यादा समय तक कम टेम्परेचर में रहने के कारण सूखी खांसी, नाक से खून आना, स्किन इन्फेक्शन जैसी बीमारियां भी हो सकती है। अब सवाल यह है कि गर्मी बहुत है और AC में रहना ज़रूरी है, तो ऐसे में क्या करें कि AC भी चलता रहे और इस तरह की बीमारियों से भी बचें। तो एक्सपर्ट्स का कहना है कि आप AC उतनी ही देर चलाएं जितनी देर में आपका रूम ठंडा हो जाए। इसके अलावा कोशिश करें कि AC का टेम्परेचर 16 से 18 के बजाय आप 24 पर सेट करके रखें अगर लंबे समय तक AC चलाते हैं तो। इसके अलावा अगर आपको लंबे समय तक AC में बैठने का काम पड़ता है तो आप अपनी बॉडी की केयर कर सकते हैं। नहाने से पहले रोज़ाना तेल की मालिश करें, नाक में 2 से 3 बूंद घी या तेल डालें, खाने में घी का इस्तेमाल करें। इसके अलावा पुदीना और सौंफ खाते रहें।